जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। Friends, Indian military academy Dehradun में आप लोगों के लिए न्यू भर्ती आ चुकी है, जिनमें आप लोगों के चौकीदार, कुक, एलडीसी, ड्राइवर, इसके अलावा और भी बहुत सारे पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है, जिसके बारे में आज की वीडियो में आप लोगों को पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि ऑफलाइन फॉर्म कब से भरा जा रहा है, इसके साथ साथ कब तक यह फॉर्म भरा जाएगा, जिसके लिए आप लोगों की योग्यता अगर मैं बात करूँ तो योग्यता यहाँ पर दसवीं पास मांगा गया है। बहुत सारे पोस्ट ऐसे हैं जिनमें दसवीं के अलावा भी मांगा गया है, तो कौन-कौन से ऐसे पोस्ट हैं जिसमें दसवीं के अलावा और कुछ भी क्या मांगा गया है क्वालिफिकेशन, साथ साथ क्या किसी पोस्ट के लिए आप लोगों से एक्सपीरियंस मांगा गया है या फिर नहीं मांगा गया है। मैंने पीडीएफ को देखा हुआ है और बहुत सारे वैकेंसी ऐसी हैं जिनमें आप लोगों से केवल दसवीं पास मांगा गया है, बहुत सारे एक्सपीरियंस नहीं मांगे, जैसा कि अदर वैकेंसियों में आप लोगों से एक्सपीरियंस मांगा जाता है। तो इस प्रकार की वैकेंसी जो आई हुई उनमें आप लोगों से एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। यदि मांगा जा रहा है तो कौन से पोस्ट पर मांगा जा रहा है, किसी एक दो पोस्ट पर वैकेंसी में आप लोगों से जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो कौन से ऐसे पोस्ट हैं जिनमें आप लोगों से एक्सपीरियंस मांगा गया है, एक्सपीरियंस किसमें नहीं मांगा गया है, सारी जानकारी आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना। तो मैं लेकर चलता हूं आप लोगों को नोटिफिकेशन पर और वहीं सारी जानकारी दे देता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं भारतीय थल सेना की वेबसाइट पर आ चुका हूं और यहां पर आप लोग देख सकते हैं भारतीय थल सेना Indian army government of India यहां पर दिया गया है। इस बार आप लोगों का ऑफलाइन फॉर्म भरा जा रहा है, तो ऑफलाइन फॉर्म को कैसे फिलअप करते हैं यदि आप लोग चाहते हैं तो मैं उस पर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, जिसमें आप लोग जानेंगे बिना किसी गलती किए हुए आप लोग जो है कैसे फॉर्म को जो है अप्लाई करेंगे, क्योंकि बहुत सारी बार ऐसी गलतियां आप लोग कर जाते हैं जिसके कारण आप लोगों का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है और एडमिट कार्ड आप लोगों का नहीं आता है। ठीक है, ऑफलाइन फॉर्म में यही प्रॉब्लम रहता है कि आप लोग कोई भी गलती करेंगे तो आप लोगों का एडमिट कार्ड नहीं आएगा, जिसके कारण आप लोग जो है फिजिकल से वंचित हो जाते हैं और आप लोग भर्ती में भाग नहीं ले पाते हैं। तो ऐसी गलती से बचने के लिए आप लोग यदि चाहते हैं तो मैं उस पर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पर आप लोगों को फॉर्म कब से ऑफलाइन फिलअप करेंगे है, तो इसका डेट है आप लोगों का जो है बीस नवंबर से ही आप लोग फॉर्म को भरना स्टार्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोग जो है तीन जनवरी दो हज़ार बाईस तक आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो एज लिमिट यहाँ पर आप लोगों को जो रखा गया है वो एमटी ड्राइवर के लिए आप लोगों को या फिर जो है जीसी के लिए या फिर लैब असिस्टेंट के लिए जो है अटेंडेंट के लिए जो है आप लोगों की एज जो रखी गई है वो अठारह से लेकर जो है सत्ताईस वर्ष तक रखी गई है। अदर पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई करते हैं जैसे कि कुक के लिए, एमटीएस के लिए, एलडीसी के लिए, तो इन सभी के लिए एज जो रखी गई है वो अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष तक रखा गया है। इसके अलावा गवर्नमेंट रूल को अकॉर्डिंग आप लोगों को एस टी एस सी वालों को पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा और ओबीसी वालों को तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा। ठीक है, बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस में जो है जनरल वालों को पचास रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा। बाकी किसी अदर आप लोग जो है बिलोंग करते हैं, ठीक है, अदर कैटेगरी से, चाहे एस सी हो, एस टी हो, ओ बी सी हो, पी एच हो, ई एक्स सर्विसमैन हो, ई डब्ल्यू एस हो, किसी का फीस नहीं लगेगा। ठीक है, केवल जनरल वालों को पचास रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, और जो पेमेंट करना पड़ेगा वो आप लोगों को जो है यहाँ पर ये दिया गया इनके फ्लेवर में, ठीक है, इनके फेवर में आप लोगों को जो है यह पेमेंट पचास रुपये करना पड़ेगा, जिसमें आप लोगों को पोस्टल ऑर्डर बनवाना होगा, ठीक है, या फिर आप लोग डिमांड ड्राफ्ट भी बनवा सकते हैं बैंक से है, अदरवाइज आप लोग पोस्टल ऑर्डर लगा देते हैं पचास रुपये का, यही आप लोगों के लिए बेटर रहेगा, ठीक है। बात कर लेते हैं आप लोगों की वैकेंसी डिटेल्स की। तो वैकेंसी डिटेल्स में आप लोग देख लेते हैं कुक स्पेशल में, जी हाँ दोस्तों, कुक स्पेशल में आप लोगों की बारह पोस्ट है यह। कुक IT में आप लोगों का तीन पोस्ट है यह। एमटी ड्राइवर ओजी के लिए दस पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है। बूट मेकर या फिर रिपेयर के लिए एक पोस्ट की वैकेंसी है। एलडीसी में आप लोगों की तीन पोस्ट पर वैकेंसी है यह। इसके अलावा आप लोगों की मसालची की अगर मैं बात करूँ तो मसालची में आप लोगों की दो पोस्ट पर वैकेंसी है यह। वेल्डर में आप लोगों को ग्यारह पोस्ट पर वैकेंसी है यह। फर्टिन में आप लोगों की इक्कीस पोस्ट वैकेंसी है। एमटीएस सफाई वाला में छब्बीस पोस्ट वैकेंसी है। ग्राउंड्समैन के लिए छियालीस पोस्ट वैकेंसी है यह। जीसी के लिए आप लोगों की तैंतीस पोस्ट पर वैकेंसी है। एमटीएस चौकीदार के लिए आप लोगों की चार पोस्ट पर वैकेंसी है, ठीक है। ग्रूम में आप लोगों की जो है सात पोस्ट पर वैकेंसी है। बार्बर के लिए दो पोस्ट वैकेंसी है यह। इक्विपमेंट में आप लोगों की एक पोस्ट पर वैकेंसी है यह। बाइसिकल रिपेयर में आप लोगों की जो है तीन पोस्ट पर वैकेंसी है। एमटीएस मैनेजर के लिए आप लोगों की जो है यह दो पोस्ट पर वैकेंसी है। और लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए एक पोस्ट पर वैकेंसी है। टोटल अगर मैं बात करूँ तो टोटल आप लोगों की एक सौ अट्ठासी पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इनमें कौन कौन से लोग जो है एलिजिबल हैं, हैं, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी की अगर बात करें तो कुक स्पेशल या फिर IT में आप लोग अप्लाई करते हैं तो इसके लिए सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा आप लोगों के पास कुकिंग का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों से कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रख लेंगे। एमटी ड्राइवर के लिए आप लोग अप्लाई करते हैं तो आप लोगों से सिंपली दसवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा आप लोगों के पास टू ईयर्स का जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए हैवी ड्राइविंग लाइसेंस के साथ साथ, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बुक मेकर के लिए, बुक मेकर, बूट मेकर या फिर रिपेयर के लिए आप लोग अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा इसके बारे में आप लोगों को इसके जो औजार होते हैं उसके बारे में आप लोगों के पास नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा आप लोगों को जो है इसके बारे में आप लोगों को संपूर्ण नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। एलडीसी के लिए अप्लाई करते हैं तो आप लोगों से सिंपली बारहवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा आप लोगों को इंग्लिश में जो है पैंतीस वर्ड पर मिनट आप लोगों के पास टाइपिंग आना चाहिए, या फिर हिंदी के लिए जो है तीस वर्ड पर मिनट, ठीक है। बच्चे इसी में ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हैं कि वहाँ पर जो टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा उसमें आप लोगों से हिंदी इंग्लिश दोनों का टाइपिंग करवाया जाएगा, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। या फिर आप लोग इंग्लिश में पैंतीस वर्ड पर मिनट जो है टाइपिंग कर सकते हैं, या फिर हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट जो है टाइपिंग करना पड़ेगा आप लोगों को। दोनों में से किसी एक का टाइपिंग करना पड़ेगा, दोनों का टाइपिंग नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रख लीजिएगा।
बात करते हैं मसालची की, तो मसालची में सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को मसालची में ही आप लोगों के जो है थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। वेल्डर में आप लोगों के जो है सिंपली दसवीं पास मांगा गया है, ठीक है। और बात कर लेते हैं फंडमैन में आप लोगों के लिए सिंपली दसवीं पास यहाँ पर भी आप लोगों से मांगा गया है, ठीक है। एमटीएस सफाई वाला के लिए भी सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। ग्राउंड्समैन के लिए आप लोगों से सिंपली दसवीं पास मांगा गया है। इसके अलावा ओ जो सॉरी जीसी में आप लोगों से सिंपली दसवीं पास मांगा गया है। एमटीएस चौकीदार में आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। ग्रूम में भी आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। और यहाँ पर बार्बर के लिए भी सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। इक्विपमेंट रिपेयर में आप लोगों की जो है, इसमें आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। साथ साथ इसके जो है जो औजार होते हैं उसके बारे में आप लोगों को जो नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। इसके जो जो कैनवस होते हैं उसको जो है आप लोगों को ले आने जाने की जो है व्यवस्थाएं जो होती हैं इसके बारे में संपूर्ण नॉलेज आप लोगों के पास होनी चाहिए। साथ साथ आप लोगों को उसकी इसके रिपेयर के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। बाइसिकल रिपेयर में सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। इसके साथ साथ टू ईयर्स का एक्सपीरियंस इस पोस्ट के लिए आप लोगों से मांगा गया, ठीक है। एमटीएस मैनेजर के लिए सिंपली आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है। लेबोरेटरी अटेंडेंट में आप लोगों से दसवीं पास मांगा गया है, ठीक है। साथ साथ यहाँ पर जो है कंपलसरी सब्जेक्ट दिया गया है, तो इसको आप लोग जो है सब्जेक्ट में दसवीं यदि आप लोग किए हुए हैं तो उसमें आप लोगों का इस सब्जेक्ट का होना अत्यंत आवश्यक है साइंस के साथ, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के जो है कुछ इन्फॉर्मेशन जो कि मुझे लगा कि आप लोगों को जो है सारी जानकारी बता देना चाहिए। इसके अलावा आप लोगों के मन में जो भी डाउट बनता है आप लोग कमेंट करके पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई। जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें बता दी गई हैं। इसके अलावा जो डाउट बनेगा आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं उसका कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। यदि आप लोग चाहते हैं फॉर्म फिलअप की वीडियो भी मैं लेकर आऊँ तो आप लोगों को कमेंट करके बताना होगा, तो मैं आप लोगों के लिए फॉर्म फिलअप की वीडियो लेकर आऊँगा। साथ साथ पेमेंट कैसे कटाएंगे सारी जानकारी इसके बारे में भी आप लोगों को उसी वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। यदि सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं तो वीडियो को लाइक कर देना। साथ साथ चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, इसी प्रकार से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मैं इसी प्रकार से नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलूंगा, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।